हेलो दोस्तों, अगर आप अभी वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन सेक्शन में सिर्फ तीन ऐड देखने के लिए मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर आप लोग को याद है तो आप लोग को पता होगा कि यहाँ पे हम लोग को टोटल पांच ऐड देखने के लिए मिलता था। साथ में अगर हमारा वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा है लेंथ अगर, तो उसमें मिडरोल ऐड का भी हम लोग को ऑप्शन मिलता था। तो यहाँ पे ये क्यों हट गया, यहाँ पे हम लोग को तीन ही ऐड क्यों शो हो रहा है, क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है, क्या इससे हमारी अर्निंग में इफेक्ट पड़ेगी, मतलब हम लोग का अर्निंग जो है वो कम हो जाएगा, या फिर इसके पीछे रीजन क्या है, पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूं। और अगर आप भी ये देख करके परेशान हैं तो आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक आप लोग को देखना है, आपको सारा इन्फॉर्मेशन, सारा डाउट जो भी है वो क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अगर अच्छी लगती है, यूजफुल लगती है, तो आपको इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन को ही ओपन किया है और कोई भी ऐसा वीडियो हम लोग सेलेक्ट करते हैं जिसका लेंथ है यहाँ पे आठ आठ मिनट से ज़्यादा है, जिसमें मिडरोल ऐड लगाने का ऑप्शन मिलता था। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो वीडियो है ये साढ़े नौ मिनट का है, आठ मिनट से ज़्यादा है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम लोग अगर पेंसिल के आइकन पे, आप लोग को पता है कि मोनेटाइजेशन ऑन करते हैं तो हम लोग यहाँ पे जो मोनेटाइजेशन का ऑप्शन है इस पर हम लोग को क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे फिर से वही है डिस्प्ले एड, फिर स्किपेबल एड और नॉन स्किपेबल वीडियो Ads. तो यहाँ पे तीन ऐड देखने के लिए मिला और जो दो वीडियो ऐड था वो यहाँ से हटा दिया गया है, लेकिन वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा लंबा है, इसलिए यहाँ पे हम लोग को ड्यूरिंग वीडियो ऐड मतलब मिडरोल ऐड का भी ऑप्शन मिल रहा है। अब मिडरोल ऐड का मतलब क्या होता है, तो अगर आपकी वीडियो का लेंथ अगर आठ मिनट से ज़्यादा होता है तो आप खुद से अपने वीडियो के अंदर बहुत सारा अलग अलग ऐड को लगा सकते हैं और उससे क्या होता है, उससे ज़्यादा अर्निंग होता है। तो यहाँ पे मिडरोल ऐड का तो ऑप्शन मिल रहा है, लेकिन और यहाँ पे टोटल हम लोग को पांच ऐड का ऑप्शन मिलता था वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो इसका क्या मतलब है, क्यों हट गया है और साथ में क्या इससे हमारे अर्निंग में कोई भी इफेक्ट पड़ेगा या फिर नहीं। तो यूट्यूब का एक अपडेट था, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो वो बता देता हूं। तो यहाँ पे बताया गया था कि जो डिस्प्ले एड या फिर ऑफर ओवरले एड है उसको यहाँ पे 6 अप्रैल से यूट्यूब से हटा रहा है, रिमूव कर रहा है, क्योंकि वो उसका ज़्यादा मतलब नहीं रह गया है। तो इसलिए यहाँ पे 6 अप्रैल से यूट्यूब हटाने वाला था, लेकिन उसके साथ एक और जो ऐड यहाँ पे हम लोग को देखने के लिए मिलता था वो भी हट गया। अब वो ग्लिच के थ्रू यहाँ पे हट गया कि ग्लिच के वजह से दूसरा ऐड भी हट गया है, या फिर यूट्यूब ने ये बम्पर ऐड या फिर बैनर ऐड के थ्रू उसको भी हटा दिया है। तो ये अभी तक पूरा क्लियर नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ पे एक जो बैनर ऐड था उसको तो यूट्यूब हटा हटा रहा था, इसके बारे में इन्फो, मतलब इन्फॉर्मेशन दिया था कि छः अप्रैल से हट जाएगा। लेकिन और जो एक्स्ट्रा हम लोग को ऐड देखने के लिए मिलता था वो कैसे हट गया है, तो इसके बारे में अभी तक कोई भी यूट्यूब की तरफ से कुछ नहीं बताया गया। अगर ग्लिच के वजह से अगर हटा होगा तो कुछ दिन में ये आ जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर यूट्यूब हटा दिया होगा तो ये हट गया है। और अब हम लोग बात करते हैं कि क्या इससे अर्निंग में मतलब इफेक्ट पड़ेगी, क्या हम लोग का अर्निंग डाउन हो जाएगा या फिर अर्निंग कम होगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को पता है कि जब हम लोग के वीडियो में ज़्यादा Ads शो करता है, ज़्यादा ऐड लगाता है यूट्यूब, तो उसमें ज़्यादा अर्निंग होता है। तो यहाँ पे दो ऐड का जो ऑप्शन था, जो अलग अलग यहाँ पे पांच ऐड था, तो दो ऐड को हटा दिया तो इससे ज़रूर आपके वीडियो का जो अर्निंग है वो कम हो जाएगा।
लेकिन इसमें शायद मुझे लगता है कि यूट्यूब ऐसा करेगा कि यहाँ से जो दो ऐड यहाँ से हटा दिया है, मतलब तीन ऐड है और जो दो ऐड था उसको यहाँ से हटा दिया है, तो शायद आपके वीडियो में अब नॉन स्किपेबल ऐड और डिस्प्ले ऐड और ये मतलब स्किपेबल ऐड है ये शायद ज़्यादा दिखे। मतलब पहले अगर एक हज़ार व्यूज़ में अगर पाँच सौ बार अगर आपके वीडियो में ऐड चलाया जाता था तो अब शायद एक हज़ार व्यू के अंदर सात बार ये तीन ऐड शायद चला जाए चलाया जाएगा, जिससे अर्निंग में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, अर्निंग कम नहीं होगा। लेकिन अगर उतना बार मतलब इसको अगर बढ़ाता नहीं है, उसको हटा दिया और इसको नहीं बढ़ाता है, तो फिर आपका अर्निंग डाउन हो जाएगा, मतलब उतना ही व्यूज आएगा लेकिन अर्निंग कम होगा। तो आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे क्या चल रहा है और यहाँ पे हम लोग को दो ही ऐड क्यों शो कर रहे हैं। तो बस यही इन्फॉर्मेशन आप लोग को देना था। और अगर ये देख करके आप भी बहुत ज़्यादा परेशान थे तो परेशान नहीं होना, ये यूट्यूब का अपडेट है और इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, बस देख ही सकते हैं। तो आपको क्या लगता है इस अपडेट से रिलेटेड, आपको जो भी लगता है कि क्या ये सही है या फिर गलत है, जो भी लगता है आपको नीचे कमेंट करके बताना है। और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन सही लगी हो तो आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे यूजफुल वीडियोज देखने के लिए आपको चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।